नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ इंडिया पोस्ट पेमेंट बेंक के डिजिटल एकाउंट बंद हो जाने पे इसमें जमा पेसे को कैसे निकाल सकते हैं इसका complete प्रोसेस आपको बताने वाला हूँ तो इस वीडियो को पूरी देखें क्योंकि इसमें बताएगे एक एक बात काफी मातपूर्न है अपने जमा पेसे को निकालने के लिए दोस्तों इंडिया पोस्ट पेमेंट बेंक में अधि आपने खुद से अपने मोबाईल के जरीए ओनलाइन एक एक वाशी के जरीए अपना डिजिटल एकाउंट खोले है तो यह एकाउंट की वेलेडेटि 12 महीने यानि की 1 साल तक होती है अगर 12 महीने के अंदर आपने किसी पोस्ट ओपिस्मा या फिर पोस्ट में के जरीए अपने डिजिटल एकाउंट को यी केवाशी अपना fingerprint लगा के नहीं करवाया तो आपके account खोलने के 12 महीने बाद आपका digital account को automatic बंद कर दिया जाता है यह घटना मेरे साथ हो चुकी है मैंने भी खुद से mobile के माधियम से India Post Payment Bank के digital account खोले थे मगर इसका 12 महीना के अंदर Post Office में जा करके केवाशी करना होता है इसके जानकारी मुझे नहीं थी और मैंना उसमें कुछ पेसे भी जमा करके रखे थे और लगबग डेर साल के बाद जब मैं उस account का पेसा निकालना चाहा तो मेरा account बंद हो चुका था और मैं फिर अपने नजदे की डाग घर गया और वहाँ से अपने account बंद होने की वज़ा पूछी तो बतायागा कि आपका digital account था और आपने 12 महीने के अंदर bank में आके केवाशी नहीं करवाएं इसलिए आपका account बंद हो गया है और जब मैं अपने account का केवाशी कराना चाहा तो नहीं हो पाया और बतायागा कि आपका account बंद हुए काफी दिन हो गया है इसलिए यहाँ से नहीं होगा अब आपको बड़ा डाक घर जाना होगा इसके बाद मैं अपने परखंड लेवल के बड़े डाक घर में गया वहाँ पे भी अपना digital account के पूरी detail बताया मगर वहाँ से भी मेरा काम नहीं हुगा और बताया गया आपका बंद हुए account दुबारा चालू नहीं होगा आपके account में जमा पेसे को निकालने के लिए court से एक एफीड एफीड करना पड़ेगा और एक आवेदन लिखना होगा फिर आपको post office के head branch जाना होगा तब आपका पेसा निकलेगा और इसमें लगबग 1000 रुपेश तक का खर्च आपको लग जाएगा पेसे निकालने में पर मैंने उसकी कोई बात नहीं मानी और मैं अपने जीला के मुक्ष वरांच के post office पहुँच गया और लगबग एक घंटे लगबग एक घंटे लगबग रहने के बाद जब मेरी बारी आया और जब मैं अपना पूरा विवरन बताया और अपना बंद हुए एकाउंट का डिटेल उसे दिया तब उसने अपने सिस्टम में मेरा एकाउंट नमर डाला तो बताया गया कि आपके नाम से एकाउंट नहीं है मगर आपका आधार नमर आप ही का आ रहा है और मोबाईल नमर तो था पैन का नमर किसी और कहा रहा है इसलिए मैं आपका एकाउंट चालू नहीं कर सकता हूँ आप एक बाल मेनेजर से जाके बात किजिए इसके बाद मैं मेनेजर के पास पहुंचा तो मेनेजर वहाँ पे किसी से कुछ बात करने में बैस था उसे खाली होने पे मैंने अपने पूरी समस्या सुनाया इसके बाद उसने कहा आप वह आपस से एकाउंट खोलने वाले के पास जाईए और अपने पुराना CIF नमर से एक नया एकाउंट ओपन करा लिजी फिर मैं आपके पुराने एकाउंट का प्यसा आपके नये एकाउंट में ट्रांस्फर कर दूँगा मैं फिर वापस से गया उसके पास और मैनेजर की कही सारी बात उसे बताया कि पुराने CIF नमर से मेरा नया एकाउंट open कर देजिए उसने काफी देर तक कोसिस करने के बाद मेरा पुराना CIF नमर से नया एकाउंट नहीं खोल पाए और मैं फिर दुबारा मेनेजर के पास पहुँचा और उसे पूरी बात बताए फिर उसने वहीं से अपने एक Postman को गुलाया और मेरा नया एकाउंट नई अस्तर से खोलने को बोला और फिर अपने पुराने एकाउंट के डिटेल दिये बिना हैं अपना अधार काउंट मोबाइल नमर तथा पेंड काउंट के बज़े एक नया एकाउंट ओपेंड कराया मैंने जो कि कुछ ही मिन्टों में नया एकाउंट चालू हो गया इसके बाद बंद हुए एकाउंट के पैसे मेरे एकाउंट में ट्रांसफर करने के लिए मुझे एक ट्रांसफर की फॉर्म दिया गया इसमें अपना पुराना एकाउंट के डीटेल जैसे एकाउंट नमर, C, I, F, नमर, नाम इत्यादी भरने के बाद उस पेसे को जिस एकाउंट में ट्रांसफर करना था, यानि कि अपने नई इंडिया पोस्ट पेमेंट बेंक की एकाउंट का डीटेल भी उस फर्म में भर दियें और उस बंद हुए एकाउंट में मेरा कितने पेसे थे, उसे चेक करके वही से मुझे बता दिया गया और उतने ही पेसे कोई एमाउंट को मैंने अपने ट्रांसफर करने वाले फर्म में भर दियें और फिर फर्म में अपना हस्ताक्षर करके मैनेजर के पास ले गया और उससे भेरिफाई करा कि वह आपस एकाउंट खोलने वाले करमचारी को जमा दे दियें और वहाँ से बताया गया कि 2-3 दिनों का समय लगेगा आपके पुराने एकाउंट का पेसा आपके नई एकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा मैं वापस अपने घर आ गया और 2-3 दिन के इंतजार करने के बाद जम मैंने अपना नया एकाउंट को चेक किया तो पुराने एकाउंट में बचे पेसे मेरे नई एकाउंट में ट्रांसफर होके आ चुका था तो दोस्तों इतनी परकीरिया पूरी करने के बाद मेरे बंद हूए एकाउंट के पेसे नई एकाउंट में मुझे मिल गया अगर आपका भी India Post Payment Bank के Digital Account बंद हो चुका है और काफी समय हो गया है और वह चालू नहीं हो रहा है तो आप अपने मुख्ष पोस्ट अपिस जाएं और वहाँ जाने के बाद आपको इसी परगिरिया को फोलो करना है वहाँ पे जाकरके पहले आपको अपना एकाउंट के Detail बताना है अधि वही एकाउंट दुबारा चालू हो जाए तो ठीक है अधि नहीं चालू हुए तो आपको अपने अधार से एक नया फ्रेस एकाउंट को Open करा लेना है इसके बाद अपने पूराने एकाउंट के Detail दे क करके वहाँ से एक फंड ट्रांसफर के फॉर्म को ले करके उस फॉर्म को पूरा भरना है और उसे वहरिफाई करा के वापस से उसे जमा दे देना है इसके बाद दो से तीन दिनों का टाइम लगेगा और आपके बंद एकाउंट के पेसे आपके नई एकाउंट में सफलता पुर्वक आ जाएगा इसमें आपको कोट से एफीड एफीट या फिर कोई और काईजाद बनाने की कोई ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि मैंने खुझ से यह सारी परकिरिया किये हुए है इसलिए आपको सही जनकारी बता पा रहा हूं तो किसा लगा आपको यह जनकारी आ आपको बहुत बहुत धन्यवाद